आप देख रहे हैं BHBC News.
नमस्कार, मैं तनु रावत BHBC News में आप सभी का स्वागत करती हूं। कोरोना वायरस से तो आप सभी लोग परिचित हैं और हो भी क्यों ना, कोरोना ने विश्व भर में अपनी पहचान ही ऐसी बनाई है कि छोटे से छोटे बच्चे कोरोना से बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं। सभी देश लगातार ये प्रयास कर रहे हैं कि जल्द से जल्द कोरोना की बेहतर दवा उपलब्ध हो, जिससे लगातार हो रही मौतों को रोका जा सके। अब ताज़ा तरीन खबरें सामने आ रही है कि बीसीजी का टीका कोरोना वायरस से होने वाली मौतों को बचा सकता है। आपको बता दें, ब्रिटेन के वैज्ञानिकों ने एक टेस्ट शुरू किया है जिसमें देखा जा रहा है कि बीसीजी वैक्सीन की मदद से कोरोना संक्रमितों की जान बचाई जा सकती है। इसका ट्रायल यूनिवर्सिटी ऑफ एक्सेटर में चल रहा है। ये वैक्सीन 1921 में विकसित की गई थी। इसे टीबी की रोकथाम के लिए तैयार किया गया था, लेकिन ऐसे प्रमाण मिले हैं यह दूसरी संक्रामक बीमारियों से बचाव में भी कारगर साबित हो सकती है। यहाँ खास बात यह होगी, चाहे आपने बचपन में यह टीका लगवाया हो, लेकिन फिर भी इसे दोबारा लगवाने की ज़रूरत पड़ेगी। आपको बता दें, इस वैक्सीन को इस तरह बनाया गया है कि ये शरीर के इम्यून सिस्टम या प्रतिरोधी क्षमता को एक खास संक्रमण से बचाव के लिए तैयार करता है, लेकिन इसका इम्यून सिस्टम पर इतना गहरा और व्यापक प्रभाव पड़ता है, उसे देखकर लगता है कि दूसरी संक्रामक बीमारियों से भी हमारे शरीर को बचा सकता है। ऐसा माना जा रहा है ये वैक्सीन कोरोना वायरस के संक्रमण के मामले में भी प्रभावी साबित हो सकती है। इससे पहले हुए क्लिनिकल ट्रायल में ये पता चला है कि बीसीजी का टीका पश्चिम अफ्रीका के देश गिनी बिसाऊ में नवजातों में मृत्यु दर को 38% तक कम करने में कामयाब रहा है। मृत्यु दर में यह कमी बीसीजी टीके की वजह से निमोनिया और पेशिश के मामले कम होने की वजह से आई। दक्षिण अफ्रीका में इस टीके से जुड़े अध्ययन से पता चला है इसके असर की वजह से नाक, गले और फेफड़े के संक्रमण में तिहत्तर फीसदी की कमी आई। नीदरलैंड में भी बीसीजी की वजह से येलो फीवर वायरस के शरीर में कम होने के प्रमाण मिले हैं। बीसीजी को लेकर ब्रिटेन में चल रहा ट्रायल एक अंतर्राष्ट्रीय अध्ययन का हिस्सा है। ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड, स्पेन और ब्राजील जैसे देशों में भी दस हजार लोगों पर यह ट्रायल चल रहा है। ट्रायल के दौरान स्वास्थ्य कर्मियों और देखभाल में लगे उन लोगों को विशेष तौर पर ध्यान में रखा गया है जिन्हें कोरोना वायरस का संक्रमण होने की आशंका सबसे अधिक है। इसीलिए अगर ये वैक्सीन प्रभावी होती है तो शोधकर्ताओं को इसके असर के बारे में फौरन पता चल पाएगा। खैर, अब देखने वाली बात यह होगी, जहां बहुत से ट्रायलों में ये वैक्सीन प्रभावी साबित हो रही है, तो क्या ये वैक्सीन कोरोना से लड़ने में भी पूरी तरह सिद्ध होगी?
रोज की ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें BHBC news channel. साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएं बेल आइकन। साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कमेंट करके बताएं और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप देख रहे हैं BHBC news.